अगर आप किसी बात को लेकर बहुत परेशान हो, और अगर किसी ने आपका दिल दुखाया है, या जिन्दगी में खुश नहीं रह पाते, या आप अपनी जिन्दगी में सफलता हासिल करना चाहते हो, तो श्रीमत भागवत गीता का ग्यान आपको हमेशा खुश रहना सीखा देगा, आपको जिन्दगी की हर जंग जीतना सीखा देगा, काम्याबी को हासिल करना सीखा देगा, जब आपको ये लगे कि ये दुनिया बहुत मतलबी है और कोई आपका साथ नहीं दे रहा है, सब बस अपने स्वार्थ के लिए जी रहे हैं, तो श्रीमत भागवत गीता का ज्यान ऐसे वक्त में आपको हिम्मत देता है, आपको राह दिखाता है, एक बात तो बक्ती है जो गीता का ज्यान समझ लेता है, वो अपनी हर समस्या को आसानी से दूर कर सकता है, आज हम उसी श्रीमत भागवत गीता की 15 अद्भुत शिक्षाओं के बारे में चर्चा कर करेंगे, एक बात की गैरे नंटी है, जो भी व्यक्ती इन 15 शिक्षाओं को वीडियो के अंत तक पूरा ध्यान से सुनेगा, वो अपनी हर परिशानी, अपने हर दुख, अपनी हर पिड़ा को आसानी से दूर कर देगा, जीवन में उसे जो भी चाहिए, वो बहुत सरलता से हासिल कर लेगा, श्रीमत भागवत गीता की पहली शिक्षा ये है कि जो होती है अच्छे के लिए होता है, जो हो रहा है अच्छे के लिए हो रहा है, और जो होगा वो भी अच्छे के लिए होगा, हालांकि ये शिक्षा सुनने में जितनी आसान है, समझने में उतनी ही हर इंसान मतलबी और स्वार्त ही लगने लगता है। तो गीता के इस उपदेश को कैसे सच माने, ये जो होता है, अच्छे के लिए होता है, हालां कि सच ये है कि जब कोई दुख हमारी जिंदगी में आता है, तो वो हमें लायक और मजबूत इनसान बनाता है, और जब कोई अपना हमें चोट पहुँचाता है, तो उस चोट से हम हमारी आँखें खुलती है, कि हम किस इंसान के लिए मर रहे थे, जिसे हमारी कोई वैल्यू ही नहीं है, जैसे चोटे बच्चे को उसकी मा कड़वी दवाई पिलाती है, वो कड़वी दवाई उस बच्चे को बिलकुल पसंद नहीं आती, लेकिन वही कड़वी दवा उसकी की बेमारी को खत्म करती है। वास्त्विक्ता में हर इनसान उसी को सच मान के जीता है। जितना उसकी समझ है या जितना उसे दिखाया या सुनाया जाता है। लेकिन आप तब-तब किसी का सच नहीं समझ सकते। जब जब तक आपकी जंदगी में दुख नहीं आता। जब तक लोगों का आपसे काम निकलता है, मतलब पूरा होता है, तब तक दुनिया आपके साथ बहुत अच्छा चलती है। लेकिन जी इस दिन लोगों को आपसे फायदा मिलना बंद हो जाता है। तब आपको उनका असली चहरा दिखाई देता है जो आपको बहुत गहरी चोट पहुंचता है। आपने अक्सर ये लोगों को कहते सुना होगा कि ये इनसान ऐसा निकलेगा। मैंने सोचा ही नहीं था क्या-क्या नहीं किया उसके लिए इसे मैंने अपना माना था। पर ये ऐसा निकलेगा इसकी मुझे कोई उम्मीद ही नहीं थी। वास्तविक्ता में हर इनसान नकाब लगा के घूमता है। आप तब तक किसी इनसान की सच्चाई सच्चाई नहीं जान सकते जब तक वो आपके साथ बुरा व्यवहार नहीं करता। इसलिए ही कहा जाता है कि अगर कोई आपको चोट पहुँचाई तो वो भी आपके लिए अच्छा ही होता है क्योंकि उसी की वज़ह से आप जिंदगी में लड़ना सीख पाते हैं। क्योंकि जो लोग बहुत ज्यादा सुखों में रहते हैं, उनकी जिन्दगी में अगर जरा सा दुखाता है तो वो उसे जहेल नहीं पाते। लेकिन जो इनसान दुखों से लड़ता आया है। जिसने अपनी जिन्दगी में अपनों के बुरे व्यवहार को सहा है। ऐसे इनसान को जिन्दगी के छोटे मोटे दुखों से कोई फरक ही नहीं पड़ता है। और जो इनसान चोट नहीं सहता, वो कभी महान इनसान नहीं बन सकता। वो कभी किसी बड़ी काम्याबी को हासिल नहीं कर सकता। इसलिए जिन्दगी में जब तकलीफ आए, परिशानी आए, बुरा वक्त आए, तो याद रखना। कि वो ईश्वर आपके लिए कुछ अच्छा सोच रहा है कि आप जिन्दगी की किसी बड़ी मन्जिल को हासिल करने वाले हैं। श्रीमद भागवद गीता की दूसरी शिक्षा ये है कि किसी को बार बार माफ करना आपकी जिन्दगी भर। या आपके जीवन को बहुत गहरी चोट पहुँचाता हैं तो ऐसे कामों की कोई माफी नहीं होती। लेकिन अगर आप ऐसी चीजों के लिए भी लोगों को माफ कर दोगे तो याद रखना, एक दिन वो आपकी माफी आपको बहुत बड़ा नुकसान पहुँचा सकती है। श्रीमद भागवत गीता का तीसरा उपदेश है कि जूटे और गलत लोगों के सामने अपनी अच्छाई साबित करने की कोई जरूरत नहीं है। आप देखना, इस दुनिया में अच्छे लोगों को जूटे लोगों से ज्यादा परिक्षा देनी पड़ती है, ज्यादा दूख सहना पड़ता है, क्योंकि ऐसे लोग बार बार आपकी अच्छाई का सबूत मांगते हैं। अगर आप अच्छे हो तो ये आपको सहना पड़ेगा, अगर आप अच्छे हो तो हमारी बात आपको माननी पड़ेगी। जब दुर्योधन और शकुनी पांडवों के साथ छल करके जुआ खेल रहे थे, तब उस समय पे युधिष्ठिर चुप चाप सबसे सहता रहा, उन्होंने छल कपट करके पांचों भाईयों को जुआ में लगा दिया, उनकी पतनी द्रौपदी को भी जुआ पे लगा दिय इस सभा में हमारे बड़े बैठे है, हमें तो सत्य का पालन करना है, जो लोग सिर्फ छल कपट से जी रहे हैं, उनके सामने कोई जरूरत नहीं है कि आप सच्चाई से चले, यहां उन्हें ये दिखाए कि आप कितने बड़े धर्मात्मा हैं, सच बोलना, पुन्य सिर्फ त पुन्य है, लेकिन अगर आपके सच से किसी के दिल को चोट पहुंचती है, तो वो सच पुन्य नहीं पाप है, इसलिए जो इनसान आपके साथ गलत करता है, जो इनसान हमेशा आपके साथ छल कपट करता है, आपको धोखा देता है, आपको नुकसान पहुंचाता है, ऐसे के सामने अपनी अच्छाई साबित करने की आपको कोई जरूरत नहीं है। गीता का चौथा उपदेश ये है कि दुष्ट इनसान के साथ चाहे आप जितनी भी भलाई कर लो, लेकिन वो हमेशा आपको नुकसान पहुँचाएगा। वो कहते हैं ना कि बुरा इनसान कभी अपनी फितरत को नहीं छोड़ सकता। जब आपको पता हो कि सामने वाला इनसान हमें आपको दुख पहुँचाता है। हमेशा आपके साथ गलत करता है। और आप ये सोचते हैं कि वो चाहे कैसा भी चले, लेकिन मुझे अच्छा ही चलना है। आपकी यही गलती आपको बहुत दुख देती है। जब आपके साथ कोई गलत चले, आपको कोई जरूरत नहीं है उसके साथ अच्छा चलने की आपने। उसके साथ अच्छा चलो ना उसके साथ बुरा चलो, बस आप उससे दूरी बना लो, लेकिन फिर भी, अगर आप उसके साथ अच्छा व्यवहार करते रहोगे, तो सिवाए पीड़ा के आपको कभी कुछ नहीं मिलेगा। श्रीमत भागवद गीता का पांचवा उपदेश है कि जिन्दगी में अगर आप हमेशा सहते रहोगे, तो ये दुनिया एक दिन आपको मिटा के रख देगी। इस दुनिया में न सहने वालों को समझदार नहीं बेवकूफ समझा जाता है, या फिर कायर समझा जाता है, जो इनसान अपने लिए आवाज नहीं उठाता, जो इनसान अपने हक के लिए लड़ाई नहीं करता, अपने साथ होने वाले गलत व्यवहार के लिए वो खड़ा नहीं होता, तो ऐसे लोगों को दुनिया कुचल के रख देती है, और अगर आपको लगता है कि अगर हम चुप-चाप सहते रहेंगे, तो लोगों की नजर में आप अच्छे बन जाएंगे, तो ऐसा कभी नहीं होने वाला, क्योंकि अब दौर बदल गया है, लोग बदल गए आज के युग में जो जितना सहता है, लोग उसे और ज्यादा सहने के लिए मजबूर करते हैं, इसलिए जहां आपको लगे कि आपके साथ गलत हो रहा है, आपके साथ अन्याय हो रहा है, सामने वाला आपको तकलीफ पहुँंचा रहा है, तो ये बहुत जरूरी है कि आप श्रीमल भगवत गीता का छठा उपदेश है कि आप दुखों से घबराना छोड़ दो, क्योंकि दुख और सुख हर इंसान के जीवन में मौसम की तरह आते हैं, उससे कोई नहीं छूट सकता, तो उससे परेशान होने की बजाए रहेगा, तो एक दिन वो भी बरबाद हो लेकिन फिर भी एक पापी इंसान के संग में रहने के कारण उसका सर्वनाश हो गया, ऐसे ही एक अच्छा इंसान, जब बुरे लोगों की संगत करता है, तो चाहे वह खुद कितना ही अच्छा क्यों ना हो, लेकिन उन गलत लोगों का पाप उसे भी भोगना पड़ता है, जिन्हें आपके प्रेम और भावनाओं की कदर हो, और उसका मूल्य पता हो, जब आप अपना प्रेम किसी ऐसे इंसान से लगा लेते हैं, प्रेम की कोई कदर नहीं है, तो वहां आपके दिल को बहुत दुख मिलता है, जब आप ऐसे किसी इंसान की बहुत ज्यादा वैलू करते हैं, जिसे आपकी कोई वैल्यू ही नहीं है, तो सिवाए आंसुओं के आपको वहाँ कुछ नहीं मिलता, याद रखना किसी गलत इंसान के साथ जुड़ने से अच्छा है कि आप अकेले ही रहो, आप अकेले रहकर अभी उतना दुखी नहीं हो सकते, जितना एक गलत थोड़ा उस रिष्टे को समझना, अभी जाकर अपनी जिंदगी में किसी को वो प्रेम की इज़द की खास जगह देनी चाहिए, किसी को प्रेम देना, किसी को वैल्यू देना गलत नहीं है, लेकिन जब वो प्रेम और आपका वैल्यू देना आपको तकलीफ देने लगे, तो ऐसे रिष्टे में आपका पीछे हट जाना ही आपके लिए सही रहता है। श्रीमद भागवत गीता की नौमी शिक्षा ये है कि जो इनसान दुख में दुखी नहीं होता, सुख में सुखी नहीं होता, वो दुनिया की हर समस्या को पार कर जाता है। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश दिया, समझ शत्रु चमित्रेचर तथा मानवशी तोशन, सुख दुहक्यशू, समसंग विवर्चित की जो इनसान दुख सुख में, मानवमान में दोस्ती और दुश्मनी में कभी परेशान नहीं होता, हमेशा स्थिर र रखते हैं, ऐसे लोगों का मन बहुत अशान्त और बेचैन रहता है, खुद को कभी भी इतना हलका नहीं बनाना चाहिए, कि कोई छोटा सा दुख आकर आपको हिला के रखते, ये छोटी सी खौशी आ जाये तो इनसान का दिमाग ही घूम जाये, ऐसे लोगों पे कोई दुख सुखाए, तो एक समझदार इनसान उनसे घबराता नहीं है, उनसे डरता नहीं है, बलकि उसे समय की नियती समझ कर और अपनी समस्याओं का समाधान करके जिन्दगी में आगे बढ़ता है, इसी लिए श्री कृष्ण अर्जुन को ये उपदेश दे रहे हैं, कि उसकी जिन्दगी में दुख और असफलता ही आते हैं, अर्जुन जब श्री कृष्ण से कहने लगा, युद्ध में इतने लोगों की हत्या करने से तो अच्छा है कि मैं सन्यासी बन जाऊं, बिक्षा मांग कर खाऊंगा, तो श्री कृष्ण बोले कि वो तेरा धर्म नहीं है, वो तेरा कर्तव्य नहीं है, तू क्षत्रिय है, तेरा कर्म है कि धर्म की रक्षा के लिए युद्ध करना, और आज जब इन अधर्मियों ने धर्ती पे इतना अत्याचार और पाप फैला, मुझे फूल चढ़ा दे या जल चढ़ा दे या सिर्फ नमस्कार ही कर दे, त अगर मन में प्रेम है, तो दुकान भी मंदिर बन सकती है, दिखावा दुनिया के लिए चलता है, लेकिन ईश्वर कहते हैं, मेरे आगे दिखावा करने की कोई जरूरत नहीं है, कोई प्रेम से पुकारे, तो मैं दोड़ा चला जाता हूँ, श्री मंत भागवत गीता का भर प्रवा उपदेश है, श्री कृष्ण कहते हैं कि जो भी मुझ में विश्वास रखता है, उसकी जिंदगी में जब भी कोई मुश्किल वक्त आता है, तो मैं किसी ना किसी रूप में आकर उसकी रक्षा करता हूँ, बस कोई मुझ पे विश्वास करके तो देखे, जब महा का मन पांडवों से जुड़ा है, आपके मन में सच्चाई नहीं है, आप अपने राजा की विजय नहीं चाहते हो, जब इसे कठोर वचन भीशन पितामह से कहे, तो वो क्रोध में भर गए, उन्होंने कहा, मेरी निष्ठा हस्तिनापुर के लिए है, और तुम मेरी नहीं रहेगा, जब इस प्रतिग्या की बात श्री कृष्ण को पता चली, वो बहुत परेशान हो गए, क्योंकि भीशन जो एक बार प्रतिग्या कर ले, उसे पूरा जरूर करते हैं, वो सारे राजमहल में अर्जुन को ढूनने लगे, और उन्होंने देखा की, अर्जुन अपने कक्ष में आराम से सो रहा था, श्री कृष्ण ने जाकर अर्जुन को नींद से जगाया की, अर्जुन तुम इतना अरहम से सो रहे हो, तो अर्जुन बोले, एक केशव, आज सारा दिन युद्ध करके, मैं बहुत ठक गया हूँ, सोचा, थोड़ी देर आराम कर लू कल फिर सारा दिन युद्ध करना है वो, श्री कृष्ण बोले, तुमको पता नहीं कि आज भीश्म पितामह ने प्रतिग्या की है, कि कल या तो अर्जुन नहीं रहेगा या भीम नहीं रहेगा, तो अर्जुन ने कहा है केशव, मुझे भीश्म पितामह की इस प्रतिग्या के बारे में अच्छे से पता है, तो श्री कृष्ण बोले कि जब तुझे अच्छे से पता है कि भीशन पिता मान ने प्रतिग्या की है तुम्हारा वद करने की, और उसके बाद भी तुम इतना आराम से कैसे सो रहे हो, तो अर्जुन श्री कृष्ण से कहने लगा, ये है केशव की, जिसके लिए स्वयम आप इतने परेशान होकर इधर उधर घूम रहे हैं, उसके बाद भी अगर कोई खुद अपनी चिंता करे, तो वो इनसान मूर्ख ही होगा, क्योंकि जब आप मेरे साथ है, तो ऐसे एक तो क्या ख़जार भीश मूवी मेरे सामने खड़े हो जाए, तो वो सब मिलके भी मेरा बाल भी बहका नहीं कर सकते, और अंत में यही हुआ, उस दिन भीश्ण पितामह का वद हुआ, और अर्जुन की जीत हुई, श्रीमत भागवत गीता की, तेरह भी इस शिक्षा ये है की, अहंकारी और क्रोधी इंसान पूरे घर को, हर रिष्टे को, यहां तक की पूरे देश को भी बरबाद कर, सकता है, क्योंकि एक क्रोधी और अहंकारी इंसान को सिवा, अपने अहंकार को पूरा करने के अलावा, ना कोई इनसान दिखाई देता है ना किसी की बात सुनाई देती है वो अपने अहंकार को जिताने के लिए अपने हर रिष्टे को खराब कर देता है पूरे परिवार को बरबाद कर देता है इसलिए अगर किसी बहुत ज्यादा क्रोधी और अहंकारी इनसान के पास कोई पद, कोई सत्ता या कोई शक्ति आ जाती है तो उससे वो लोगों की भलाई कम बलकि लोगों का नुकसान ज्यादा करता है इसलिए धृतराष्टर ने इतने सालों तक हसीनापुर का राज किया लेकिन कभी किसी की भलाई नहीं की दुर्योधन जो उस रात युवराज था उसने भी कभी किसी की भलाई के बारे में नहीं सोचा सिर्फ सब का नुकसान करता रहा बस अपने अहंकार की पूर्ति के लिए इसलिए कोई भी रिष्टा, कोई भी परिवार या कोई भी राज्य सिर्फ प्रेम से चल सकता है अहंकार और क्रोध से नहीं जीस रिष्टे में अहंकार और क्रोध आ जाता है वो एक दिन तूट जाता है और जीस रिष्टे में प्रेम रहता है वो जिन्दगी में कभी नहीं पूट सकता श्रीमत भागवत गीता का चौधावा उपदेश है इस दुनिया में परमात्मा के सिवाए किसी को अपना मत समझो यहां कोई अपना नहीं है क्योंकि जब दुनिया के सारे रास्ते बंद हो जाते हैं इश्वर की तरफ जाने वाला रास्ता हमेशा खुला रहता है जब जिन्दगी में कोई दुख आता है ना बुरा वक्त आता है तो दुनिया हमारा साथ छोड़ देती है लेकिन चाहे हजार मुश्किलें क्यों ना हो वो परमात्मा हमेशा हमारा साथ देता है इसलिए कहते हैं, जमाना जब भी मुझे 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 मु को उसके